हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। तो हम देख रहे थे यहाँ पर MCQ सीरीज और ये हमारी शायद फोर्थ या फिफ्थ वीडियो है और आज हम समझने वाले हैं मेडिसिनल केमिस्ट्री फर्स्ट के आ, हमारे यूनिट सेकंड के सभी MCQs। तो यहाँ पर जितने भी हमारे पॉसिबल MCQs बन सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs, वो सभी हम यहाँ पर लेकर आए हैं और उनका साथ में हम आपको सॉल्यूशन भी देने वाले हैं। बात करें यहाँ पर तो टोटल हमने जो है यहाँ पर 50 MCQ लिए हैं और ये सभी के सभी हमारे क्या है अकॉर्डिंग टू PCI। अगर आपका कॉलेज जो PCI को फॉलो करता है तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। अब बात करें तो ये आपके हेल्पफुल किस किस में है, तो सबसे ज़्यादा ये आपके काम आने वाले हैं जो आपके एंड सेमेस्टर एग्जाम होने वाले हैं। अगर वो MCQ बेस होते हैं, ऑनलाइन बेस होते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारे क्या है टोटल सिलेबस वाइज है। बाकी आपके जीपैट, नाइपर और बाकी जितने भी फार्मेसी एग्जाम्स होते हैं सभी में ये आपकी हेल्प करने वाले हैं। तो प्रीवियस वीडियो तो आप जाके इनकी देख लेना, जो भी हो हमारी मतलब बाकी MCQs की वो सारी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बाकी जो ये, ये हमारी यूनिट सेकंड है drug acting on autonomic nervous system, तो इसके जो MCQs होंगे ये आप तब सॉल्व कर पाएंगे जब आपका इसका बेस क्लियर होगा। तो जो हमारी सिलेबस वाली वीडियोस थी, मतलब थ्योरी वाली जो जितनी थी वो सारी आप जाके पहले देख लेना, उन सबकी भी मैं जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है फ्रेंड, तो उनको भी आप जाके पहले क्लियर रखना है जिससे आपको ये सारे MCQ सॉल्व होंगे। चलिए तो अब हम समझते हैं कि हमको MCQ देखने कैसे हैं। तो जैसे यहाँ आपके सामने एक MCQ लेके आता हूँ मैं, इसके बाद क्या है कि मैं यहाँ पर आपके सामने वो क्वेश्चन रखूंगा। उसके बाद आपको करना क्या है, आप वीडियो को पुश कीजिए और उसके बाद आप गैस करना कि क्या हमारा इसका आंसर हो सकता है, जिससे आपकी थोड़ी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपको अच्छा भी लगेगा। उसके बाद इसका जो है आप वीडियो को प्ले करेंगे, मैं इसका आंसर आप लोगों को जो है बता दूंगा। तो इस तरह आप वीडियो को यहाँ ट्राई कीजिए देखने के लिए। सबसे पहले हमारा यहाँ क्वेश्चन आता है what is the autonomic nervous system. तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा आप यहाँ पर रीड कर लेना वीडियो को पुश करके। बाकी जो इसका राइट आंसर वो हमारा यहाँ पर क्या है, बी है। क्या है, the afferent pathway to the viscera all fibre connecting the CNS to gland smooth muscle. मतलब इसका सिंपल मतलब ये है कि जैसे हमारा एक सीएनएस होता है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा पूरा, ये हमारा सीएनएस है जिसमें हमारा क्या आता है, ब्रेन आता है और स्पाइनल कॉर्ड आती है। और ये हमारा पूरा का पूरा जो बॉडी में थ्रू आउट बॉडी में फाइबर्स घूमे होते हैं हमारे न्यूरॉन, वो हमारी क्या आती है पूरी थ्रू आउट द बॉडी, और वो हमारी किस में आती है, पीएनएस में, पेरीफेरल नर्वस सिस्टम। तो हमारा सीएनएस क्या करता है, सीएनएस हमारा ऑर्डर देता है और बाकी जो हमारा पीएनएस है वो हमारी बॉडी में मूवमेंट लेके आता है। तो बस यहाँ पर यही हो रहा है एक्चुअल में हमारा कि ये सीएनएस को ग्लैंड स्मूथ मतलब हार्ट को कनेक्ट कर रहा है। अब ऑटोनॉमिक कहाँ गया, तो जो हमारा पीएनएस होता है पेरीफेरल नर्वस सिस्टम, इसी के अंदर हमारे दोनों आ जाते हैं, सोमैटिक नर्वस सिस्टम और autonomic nervous system. तो ये सारा बेस मैंने ऑलरेडी क्लियर कर रखा है, आप इसकी इंट्रो वीडियो जरूर जरूर जाके देख लेना, नर्वस सिस्टम वाली, वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो बहुत ज़रूरी है। ठीक है फ्रेंड, जिससे आपके सारे क्लियर हो जाएंगे। दूसरा हमारा ऑप्शन आता है व्हाट इज डेंड्राइट्स. तो ये हमारा डेंड्राइट्स के बारे में यहाँ पर मतलब क्या चीज़ सही है, एक तरह से इसका टर्म पूछा गया है। तो प्रेजेंट इन न्यूरोग्लियल सेल ये तो नहीं है हमारा, may contribute to the formation of synapse, ये हमारा कट है, तो साइनेप्स की फॉर्मेशन में हेल्प करता है, ये यहाँ इसका मिल रहा है। बाकी कंटेंट साइनेप्टिक वेसिकल ये भी नहीं है और नॉन ऑफ द ये भी नहीं है। अब ये वाला क्या हुआ है इसको मैं आपको एक मिनट में समझाता हूँ। जैसे आप ये समझिए, ये हमारे न्यूरॉन्स होते हैं और इस तरह होते हैं और ये हमारे न्यूरॉन्स हैं। अब बात करें तो ये यहाँ डाइंट्रेस्ट ऐसे निकले होते हैं, ये हमारी सेल बॉडी है, ये हमारी एक्सॉन है, ये हमारे एक्सॉन टर्मिनल्स है। सेम हमारा यहाँ होता है। तो इस तरह ये हमारे क्या होते हैं, कनेक्ट होते हैं। अब आगे वाला यहाँ से ऑर्डर इसको पास करता है, तो ये वाली जो हमारी जगह होती है पूरी, ये हमारी क्या कहलाती है, साइनेप्स कहलाती है। अब अगर यहाँ पर हम देखें तो जो यहाँ पर ये डाइंड्राइट्स निकले, ये हमारी साइनेप्स की फॉर्मेशन में हमारी हेल्प कर रही है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा may contribute to the formation of synapse. तो इसका हमारा राइट आंसर क्या आ जाएगा, ये बी आ जाएगा इसका, may contribute to the formation of synapse. एक और बात फ्रेंड्स कि मैं सभी यहाँ पर क्वेश्चंस को एक्सप्लेन नहीं कर सकता, बहुत ज़्यादा लेंथी वीडियो हो जाएगी, तो मैं ट्राई करूंगा जो मतलब ऐसे हैं वो आपको एक्सप्लेन कर दूं। बाकी उसके अलावा अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं, हम उसका आंसर विद सॉल्यूशन आपको मतलब एक्सप्लेनेशन आपको हम यहाँ पे बता देंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, the system that control smooth muscles, cardiac muscle and gland activity is the. अब ये वाली जो प्रॉब्लम है, ये हमारी जितनी भी हमारी ये है एक्टिविटी स्मूथ मसल्स वाली, कार्डियक मसल, ये हमारी क्या है, इनवॉलंटरी है, यानी कि ये हमारे कंट्रोल में नहीं है। और जो चीज़ हमारे कंट्रोल में नहीं होती, जो एक्टिविटी हमारे कंट्रोल में नहीं होती है, वो हमारी किसके अंदर आती है, ऑटोनॉमिक। नाम से ही आपको समझ आ रहा है क्या है ऑटोनॉमिक का मतलब, ऑटोमेटिक, यानी कि ये चीज़ हमारी क्या हो रही है, ऑटोमेटिक हो रही है। तो इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर थर्ड हो जाएगा। अब हम देखते हैं फोर्थ हमारा है autonomic nervous system contain which type of muscle. अब ये ऑटोनॉमिक है, ये हमारी किस तरह के मतलब मसल के यहाँ वैसे एक्टिविटी आदि किस तरह को मतलब कंटेन करती हैं। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो इनवॉलंटरी तो नहीं है, क्योंकि इनवॉलंटरी सॉरी यहाँ पर वॉलंटरी नहीं है, इनवॉलंटरी होगा। वॉलंटरी मतलब वो होता है जो हम खुद से कंट्रोल कर सकते हैं, और इनवॉलंटरी मतलब हम खुद से उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। तो इसका हमारा राइट आंसर क्या होगा कि हमारे जितने भी इनवॉलंटरी रिस्पॉन्स होते हैं जिसको हम खुद से कंट्रोल नहीं कर पाते, जैसे हमारे दिल धड़क रहा है, हार्ट रेट हो गया या डाइजेशन रेट हो गया, तो जितने भी हमारे इनवॉलंटरी रिस्पॉन्सेज होंगे वो हमारे यहाँ पर मसल्स होंगे, वो हमारी किस में आती है, autonomic nervous system के अंदर। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, इसका ए हो जाएगा हमारा आंसर। अब हम यहाँ पर समझते हैं फिफ्थ हमारा क्या यहाँ पर आता है, which statement is correct about autonomic ganglia. अब जो हमारे autonomic nervous system है उसके अंदर हमारे न्यूरॉन्स तो प्रेजेंट होते ही हैं। अब यहाँ पर इतना पूछा है कि जैसे ये हमारे न्यूरॉन्स हैं और ये हमारे न्यूरॉन्स हैं, तो इसके जो बीच का ये हमारा बनता है, ये वाला पूरा ये हमारा क्या कहलाता है, इसमें गैंग्लियन कहलाता है। तो यहाँ पर पूछा है कि जो ऑटोनॉमिक के गैंग्लियन है इसके बारे में इन पांचों में से कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है। तो इसको यहाँ पर आप वीडियो को पूछ कीजिए और अच्छे से इसको रीड कीजिए क्या इसका आंसर होगा। बाकी जो इसका राइट आंसर है वो हमारे यहाँ पर क्या है, are relay station of all pre gang fibre passing through them, यानी कि एक तरह से ये रिले स्टेशन की तरह, यानी कि जो भी हमारा पास हो रहा है वो यहाँ से होके गुजर रहा है, स्टेशन की तरह एज अ वर्क कर रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा, ई। यहाँ पे पांच ऑप्शन हो गए थे। छठा हम समझते हैं which statement is correct about pre ganglion synaptic nerve fibre. तो जैसे हमारा ये हमारे न्यूरॉन्स होते हैं इस तरह से, ये वाला है, तो ये वाला हमारा होता है प्री और ये हमारा होता है पोस्ट। तो अब आपको बताना है कि इसमें से कौन सा हमारा स्टेटमेंट है जो pre ganglion synaptic nerve fibre के लिए सही होता है। तो आप यहाँ पर जो है इसको स्टडी कीजिए और बताइए। बाकी इसका जो करेक्ट आंसर है वो हमारा होगा यहाँ पर डी वाला, are found in the greatest splanchnic nerve में ये पाया जाता है।
सिक्स सेवन्थ हमारा आता है the sympathetic and parasympathetic exert functionally opposite influence on following parameter expect. अब यहाँ पर आपको ये बताना है कि जैसे पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक, अभी आपको ये मतलब बहुत ज़्यादा पैसा लग रहा होगा क्वेश्चन क्या है, तो बस ये घुमा के पूछते हैं। अगर मैं इसको आपको सिंपल बताऊँ तो ये है कि जैसे मान लो हमारा एक पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है, एक हमारा सिंपैथेटिक, दोनों के कुछ ना कुछ काम होते हैं और दोनों के ही अपोजिट काम होते हैं। अपोजिट जैसे आप माने सिंपैथेटिक हमारा इमरजेंसी कंडीशन में आता है तो ये हमारा क्या करेगा, हार्ट रेट को बढ़ा देता है, जैसे एग्जाम्पल समझो, और पैरासिम्पैथेटिक क्या करेगा, हार्ट रेट को नॉर्मल करता है। तो इनके काम एक तरह से देखा जाए तो अपोजिट होते हैं, ठीक है, मोस्ट ऑफ द टाइम इसके अपोजिट होते हैं फंक्शन। अब यहाँ पर ये पूछा है कि इनका एक ऐसा फंक्शन भी है जो कॉमन है, यानी कि इन चारों में एक ऐसा ऑप्शन है जो क्या होगा, कॉमन होगा, यानी कि इन दोनों जो दोनों होते हैं दोनों फंक्शन करते हैं उस दोनों को। तो यहाँ पर अगर आप एक चीज़ गौर करते देखेंगे चारों को, तो हार्ट रेट तो भाई सिंपैथेटिक बढ़ाता है, पैरासिम्पैथेटिक कम करता है, तो ये तो हमारा नहीं होगा। प्यूपिल में भी यही वाला खेल होता है, ये भी हमारा नहीं होगा। अब इंटेस्टाइन मोटिलिटी, डाइजेशन रेट हमारा सिंपैथेटिक में कम हो जाता है, पैरासिम्पैथेटिक में बढ़ जाता है, तो ये भी नहीं होगा। हमारा ऑप्शन यहाँ पर क्या है, राइट, यानी कि जो एट्रियल रेफ्रैक्टरी है ये हमारा एक कॉमन ऑप्शन है जो हमारा ये सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक दोनों के द्वारा सेम दिखाया जाता है, ठीक है फ्रेंड। तो बस इस तरह के कुछ क्वेश्चन होते हैं जो घुमा के पूछ लेते हैं, बाकी है बहुत सिंपल, लेकिन कुछ इस तरह पूछा कि आपको ये चीज़ समझ ही नहीं आएगी कि एक्चुअल में यहाँ पर लिखा गया है, तो इस तरह भी आपको यहाँ पर जो है देखते रहना है। अब हम आठवां समझते हैं, the major post junctional cholinergic receptor is one of the muscarinic type of the following site. तो यहाँ पर हमारे चार ऑप्शन दिया, ये हमारा कॉलिनर्जिक यानी कि जो हमारा ड्रग एक्टिंग ऑटोनॉमिक है उसका दूसरा पार्ट जो हमारा थर्ड यूनिट है उसके भी एक दो क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो आप सोचिए, बाकी इसका राइट आंसर हमारा क्या है यहाँ पर, पोस्ट गैंग्लियोनिक पैरासिम्पैथेटिक। अब हमारा यहाँ पर आता है नाइन्थ क्वेश्चन है द कार्डियक मस्कैरेनिक रिसेप्टर। अब मस्कैरेनिक रिसेप्टर हमारे दो तरह के होते हैं, सॉरी पांच तरह के हमारे आते हैं, M one, M two, M three, M four, M five. अब यहाँ से ये पूछा है कि जो हमारा कार्डियक वाला है, ये हमारा कार्डियक वाला इसमें से कौन सा है। तो अगर आप इन चारों में से ऑप्शन देखेंगे तब आपको यहाँ पता लगेगा, सोचिए। बाकी जो इसका राइट आंसर वो हमारा क्या है, एम टू सब टाइप, यानी कि जो एम टू सब टाइप है वो हमारा कार्डियक वाला रिसेप्टर यहाँ पे होता है एक्चुअल में। अब हमारा यहाँ पर टेंथ क्वेश्चन है पिलोकार्पिन इज यूज्ड फॉर। तो ये हमारा एक ड्रग होता है। अब यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं, आपको बताना है किसके यूज होता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारा है ग्लूकोमा। ग्लूकोमा हमारे एक मतलब डिजीज होती है, इसमें हम मोतियाबिंद बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, आंखों की प्रॉब्लम होती है। अब हम देखते हैं हमारा इलेवंथ है यहाँ पर the longer last the longer acting ocular beta blocker. तो यहाँ पर जो ज़्यादा देर तक, ज़्यादा समय तक एक्ट करेगा वो वाला हमारा इसमें से बीटा ब्लॉकर कौन सा है। तो वैसे तो सारे हमारे बीटा ब्लॉकर हैं और इसमें कंफ्यूज करने वाला हमारा के लिए, क्योंकि जो टीमोलॉल और जो ल्यूवोब्यूनोलॉल है ये हमारे लगभग लगभग बराबर आते हैं, लेकिन इन दोनों में ये वाला हमारा गलत होगा और ये हमारा इसका राइट आंसर होगा। ये हमारा सबसे ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग एक्टिंग वाला ड्रग है, ठीक है फ्रेंड्स। अब हम देखते हैं यहाँ पर ट्वेल्थ हमारा है which one following is non catecholamine sympathomimetic agents या ड्रग हम बोल सकते हैं। तो इसमें से कौन सा है जो हमारा कैटेकोल रिंग वाला नहीं है। तो यहाँ पर ये भी हमारा है, ये भी है, ये भी है। इसका आंसर होगा हमारा क्या होगा, ये हमारे तीनों गलत हो जाएंगे। राइट आंसर हमारा इसका क्या होगा, एफेड्राइन, ये वाला हमारा है जो हमारा नॉन कैटेकोलामीन सिम्पैथोमाइमेटिक ड्रग है। थर्टीन हम देखते हैं the following is selective alpha two adrenoreceptic adrenoreceptic antagonist. अब यहाँ पर कौन सा है जो हमारा अल्फा टू एंटागोनिस्ट है, यानी कि हम सिंपल बोले तो अल्फा टू ब्लॉकर इनमें से कौन सा है। तो वैसे यहाँ पर एक ऑप्शन ऐसा है जो आपने शायद ही सुना हो पहले वो नहीं, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर आपको डाला है कि जैसे ये वाला है इसका राइट आंसर ये है। तो कुछ हमारे ऐसे भी ड्रग आ जाते हैं जो आपको कंफ्यूज क्रिएट करेंगे और आपको लगेगा ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि हमने कभी देखा नहीं है, तो आपको इसके लिए भी मतलब रेडी रहना है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा होगा इन इन चारों में से वो हमारा इसका क्या होगा, योही बाइन, योहिम्बाइन, ठीक है। और इसका आप देख लें, यही हमारा इसका आंसर है। अब हम 14 देखते हैं, the following action of adrenaline is not mediated by beta receptor. तो वैसे यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं, अब आपको क्या बताना है कि ये चारों के चारों हमारे एड्रेनलिन के क्या हैं, फंक्शन एक्शन देता है, लेकिन कौन सा ऐसा है जो बीटा रिसेप्टर पे जाने के बाद इस चारों में से नहीं देता, यानी कि जो बीटा रिसेप्टर वाला नहीं देगा। जैसे हमारा एड्रेनलिन है वो रिसेप्टर पे जाके बाइंड करेगा, alpha beta alpha one beta two इन सब पे जाके बाइंड करेगा, तो ये चारों फंक्शन देता है। अब ऐसा कौन सा फंक्शन है जो जब ये बीटा रिसेप्टर पे जाएगा तब यहाँ पे ये वाला एक्शन नहीं देगा, तो आप यहाँ पे सोचिए। बाकी इसका आंसर ये है डायलेशन ऑफ प्यूपल। वैसे ही हमारा देता है जो आंखों की प्यूपल होती है उसको डायलेट करता है, लेकिन अगर ये बीटा रिसेप्टर पर जाएगा तब हमारा ये वाला खेल नहीं होगा, क्योंकि बीटा रिसेप्टर मोस्टली हमारे कहाँ पे हार्ट के लिए यूज होते हैं। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। फिफ्टींथ हमारा आता है एड्रेनलिन इज ओरली इनएक्टिव। अब जो हमारा एड्रेनलिन है या एपिनेफ्रिन है ये हमारा ओरली इनएक्टिव होता है। इसके पीछे का रीजन क्या है, तो इसका रीजन ये होता है कि अगर हम ओरली लेते हैं तो क्या हो जाता है, वहां पर फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म होती है, जिस वजह से जो हमारा ड्रग होगा एड्रेनलिन इसकी क्या हो जाएगी, मेटाबॉलिज्म हो जाएगी। तो इसलिए जो हमारा ये एड्रेनलिन होता है वो ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है। क्यों होता है, जिससे वो मेटाबोलाइज बाई लीवर हो जाता है तो वो इससे मतलब सेफ रहेगा, और मेटाबोलाइज हो जाएगा तो ये इनएक्टिव से एक्टिव में कन्वर्ट हो जाएगा। ये इसका सिंपल फंडा है, सी आंसर है। अब आता है नॉर एड्रेनलिन is administered by, तो जो हमारा नॉर एपिनेफ्रिन है वो हमारी बॉडी में किसके द्वारा दिया जाता है, तो पहली बात ये हमारा आईवी यानी कि इंजेक्शन के थ्रू दिया जाता है इंट्रावेनस नसों में, और दूसरी बात ये स्लो दिया जाता है, यानी कि अगर हम इसको रैपिड देंगे तो इरिटेशन वगैरह कॉज, तो स्लोली स्लोली ये हमारा क्या दिया जाता है, इन्फ्यूज किया जाता है हमारे इंट्रावेनस में। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर, सी हो जाएगा। अब हम यहाँ देखते हैं सेवनटीन हमारा है identify the basic nucleus of drug. अब आपको यहाँ पहुंचाना है कि ये हमारा एक्चुअल में क्या चीज़ है, ठीक है। तो अगर हमको याद हो तो ये हमारी क्या है, कैटेकॉल रिंग है, जिसमें क्या होती है अल्टरनेटली हमारे O H O H group जुड़े होते हैं। अब चाहे आप इसको ऐसा रोटेट कर दो, इधर दो लगा दो, चाहे आप इधर लगा दो, बस ये क्या होते हैं अल्टरनेटली लगे होते हैं। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, कैटेकॉल रिंग, यानी कि आंसर हो जाएगा इसका सी। अब हम देखते हैं यहाँ पर एटीन हमारा है आइडेंटिफाई द स्ट्रक्चर. अब आपको ये वाला स्ट्रक्चर पहचानना है, ये क्या है। तो अगर आपको याद हो ये वाला पूरा स्ट्रक्चर हमारा क्या है, डोपामीन का है, जो हमारा पहला क्या है, पहला हमारा कैटेकोलामीन है जो हमारा फॉर्म होता है जब हम बायोसिंथेसिस करते हैं अपने नॉर एड्रेनलिन की और एड्रेनलिन, यानी कि एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन हम बनाते हैं, तो सबसे पहले हमारा जो बनता है वो हमारा क्या होता है, डोपामीन होता है। तो कई बार ये भी क्वेश्चन यहाँ पे पूछ लिया जाता है। तो आपको कुछ ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि आपको स्ट्रक्चर दे दिया जाएगा, अब आपको बताना होगा कि इसका स्ट्रक्चर मतलब क्या है, एक्चुअल में ये चीज़ है क्या। और कई बार इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन भी पूछ लेते हैं या ये पूछ लेंगे ये है क्या, तो सारे क्वेश्चन हम यहाँ देख ही रहे हैं। नाइनटीन हमारा आता है adrenaline is Injected with local anaesthetic. अब जो हमारा एड्रेनालिन है, एपिनेफ्रिन, वो हमारा लोकल एनेस्थेटिक के साथ में दिया जाता है। इसका रीज़न क्या होता है, क्योंकि यहाँ पे आप ऑप्शन वैसे देख लेना, इसका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या है, बी, क्योंकि ये क्या करता है, जो हमारे सिस्टम में टॉक्सिसिटी हमारी क्रिएट होती है एनेस्थेटिक के द्वारा, उस चीज़ को ये क्या कर देगा, कम करेगा। तो ये हमारा क्या करता है, reduce systematic toxicity of the local anaesthetic. तो बस इसका आंसर क्या है हमारा, बी है। अब देखते हैं यहाँ पर हम 20 हमारा है non selective alpha adrenergic blocker produce the following action except. अब जो हमारे बॉडी में अल्फा एड्रीनर्जिक ब्लॉकर होते हैं ये भी हमारे दो तरह के होते हैं, एक हमारा सिलेक्टिव एक नॉन सिलेक्टिव। सिलेक्टिव होता है वो या तो पर्टिकुलर अल्फा वन पे जाएगा या अल्फा टू पे जाएगा, और नॉन सिलेक्टिव होता है वो हमारे किसी दोनों में से किसी पर भी जा सकता है। ये इसका सिंपल फंडा होता है। अब यहाँ पर पूछा है कि जो हमारा नॉन सिलेक्टिव अल्फा एड्रीनर्जिक है वो इन चारों में से चारों ऑप्शन देता है, लेकिन एक ऐसा है वो जो एक्शन अपना शो नहीं करता है। तो यहाँ पे आपको तीनों बताना है। मैं आपको ये टर्म भी समझा देता हूँ जिससे आपके ये आगे काम आएंगे। तो हमारा जो पोस्चरल हाइपोटेंशन है, इसका मतलब हमारा यहाँ पर होता है कि जैसे ये समझो कि आप कहीं पे एकदम बैठे हुए बहुत है, फिर आप अगर उठते हो बैठने से तो थोड़ा सा बीपी लो सा आपको दिखाई देता है, या आप कहीं कहीं चलते हो खड़े हो आप अचानक बैठे तब आपको बीपी लो, ये मतलब ऐसी बीपी लो की कंडीशन होती है हाइपोटेंशन। लेकिन कब होती है, जब आप कहीं सडनली बैठे हो एक दोबारा उठते हो, लगता नहीं है कभी कभी चक्कर से आ रहे हैं एकदम उठते हैं खड़े होते हैं, तो वो वाली जो कंडीशन होती है हमारी पोस्चरल हाइपोटेंशन। एक हमारी मियोसिस आती है, ये हमारी आंखों में होती है यहाँ पर, जैसे प्यूपिल वगैरह की कॉन्स्ट्रक्शन। एक हमारी ब्रेडिकार्डिया होती है, ये हमारी यहाँ पर होती है हार्ट रेट को स्लो करती है। और चौथी हमारी होती है इजैकुलेशन में इनिबिशन। तो चारों में से आपको बताना है राइट आंसर क्या है। बाकी जो इसका राइट आंसर है वो हमारा है ब्रेडिकार्डिया, यानी कि ये हमारे जो स्लो रेट वाला काम होता है वो हमारे ये अल्फा वाले नहीं करते, क्योंकि वो काम हमारा किसका होता है, बीटा ब्लॉकर्स का होता है, कि वो हमारे हार्ट रेट को कंट्रोल करते हैं, बढ़ाएंगे या घटाएंगे। ठीक है, अब हम देखते हैं ट्वेंटी वन हमारा है beta adrenergic blocker having beta one selectivity, intrinsic sympathomimetic activity और मेम्ब्रेन स्टेबलाइजिंग। तो यहाँ पर आपको एक मतलब बीटा एड्रीनर्जिक ब्लॉकर दिए, इसके तीन आपको यहाँ पे दिए काम। अब आपको ये बताना है इन तीनों काम में से कौन सा हमारा ये ड्रग है वो ये तीनों काम कर रहा है। ठीक है, एक बार आप फिर से जहाँ देखोगे, पहला हमारा है beta one selective intrinsic sympathomimetic activity, membrane stabilising properties, और वो होगा बीटा वन सिलेक्टिविटी। तो यहाँ पर ऑप्शन दिया, आप यहाँ पर सोचिए क्या इसका आंसर हो सकता है। बाकी जो इसका राइट आंसर है वो हमारा है यहाँ पर एसीब्यूलालॉल। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हमारा क्या है, बी है। अब हम देखते हैं ट्वेंटी टू हमारा है which of the following drug attenuated the anti hypertensive action of beta blocker. तो यहाँ पर यह है कि इन चारों में से कौन सा ऐसा ड्रग है जो हमारे जो बीटा ब्लॉकर है उसकी जो एंटी हाइपरटेंसिव एक्टिविटी है इसको थोड़ा सा कम करेगा। अब ये मैंने रिड्यूस अलग से डाला, अगर मैं सिर्फ इतना रह देता तो आप लोग कंफ्यूज हो जाते क्योंकि आपको इसका मतलब नहीं पता है। तो जो एटीनोट्स है इसका मतलब होता है किसी चीज़ को कम करना, लेस करना या बिल्कुल इसकी पोटेंसी को कम कर देना। तो ये हमारी प्रॉब्लम कहलाती है एटीनो। तो आपको ऐसे वर्ड्स भी थोड़े थोड़े आने चाहिए। तो यहाँ पर आपके चार चार ऑप्शन है, आपको यहाँ बताना है कौन सा इसका आंसर हो सकता है। बाकी जो इसका राइट आंसर है वो हमारा क्या है, इंडोमीथासिन। अब इन जो ऐसे हमारे ऑप्शन होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग होते हैं क्योंकि इनमें से दो तीन ऐसे होते हैं जो सेम सेम होते हैं और लगभग बराबर ही होते हैं, तो आपको ऐसी चीज़ों का भी यहाँ पर ध्यान रखना है। फिर ट्वेंटी थ्री आता है prefix lol is used to denote. अब जो जैसे आपने वर्ड देखा होगा, आपने अभी पढ़े होंगे तो एल ओ एल एंड में लगा होता है, तो ये हमारे क्या होते हैं, तो अगर आपने Syllabus भी देखा होगा तब भी आप समझ जाएंगे जो हमारे लॉल होते हैं ये हमारे क्या होते हैं, यहाँ पर बीटा ब्लॉकर्स होते हैं, ठीक है। बाकी आप एक बार यहाँ चेक कर लेना, बीटा ब्लॉकर्स का आंसर है। फिर है identify the structure of beta blocker. तो ये एक बीटा ब्लॉकर है, अब आपको ये स्ट्रक्चर पहचानना है किसका है। तो आपको एक हिंट तो ये मिलेगी कि इन चारों में से कौन सा हमारा बीटा ब्लॉकर है वो, उसके बाद ये हमारे जो स्ट्रक्चर है ये हमारा किसका होगा, तो आपको यहाँ पहचाना। बाकी इसका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या है, सालब्यूटामॉल। इसका जो राइट आंसर क्या है, सालब्यूटामॉल है। अब हम समझते हैं 25 क्या है, the following disease is worse by propranolol. अब यहाँ पर ये हमारी चार डिसीज दे रखी हैं। अब इसमें से एक ऐसी डिसीज है कि अगर वो बीमारी के दौरान हम अगर ये ले लेते हैं ये वाला ड्रग प्रोप्रानोलॉल, तो उसकी कंडीशन और ज़्यादा ख़राब हो जाती है। वर्स का मतलब क्या होता है, एकदम बदतर हो जाना और ज़्यादा ख़राब हो जाना। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए, जो इसका राइट आंसर होगा वो हमारा क्या होगा, बी। यानी कि अगर किसी को ये वाली डिसीज़ है और ये हमारी हार्ट से रिलेटेड होते हैं, यहाँ पर हार्ट या फिर शायद हमारी लंग से होते हैं, एक बार क्रॉस चेक कर लेना। तो ये वाले जो डिसीज़ होती है इसमें अगर हम ये वाला ड्रग ले लेंगे तो इसकी कंडीशन में और ज़्यादा हमारी बॉडी और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या है, रेनॉड्स डिसीज़। 26 हमारा आता है लेबिटालॉल डिफर फ्रॉम प्रोपेनॉल। अब दो हमारे ड्रग हैं, एक हमारा ये लेबिटालॉल है, एक हमारा प्रोपेनॉल है, दोनों ही लॉल है, यानी कि दोनों ही क्या होंगे हमारे बीटा ब्लॉकर। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस है, बाकी तो सेम ही है कि ये बीटा ब्लॉकर का काम कर रहे हैं। इनका डिफरेंस क्या है कि जो हमारा लेबिटालॉल है ये हमारा अल्फा वन ब्लॉकिंग प्रॉपर्टीज भी दिखाता है। आपको अगर याद हो लास्ट के जो हमारे ड्रग थे उनमें अल्फा वन भी था और बीटा वाला भी था। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा, ये ये हमारा लेबिटॉल में है, लेकिन जो प्रोपेनॉल है उसमें ये वाली हमारी कंडीशन नहीं है। इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा। 27 हमारा आता है prazosin is effective anti hypertensive by non selective alpha adrenergic blockers are not. अब यहाँ पर एक जो प्राजोसिन हमारा, ये हमारा एंटी हाइपरटेंसिव में बहुत अच्छा इफेक्टिव है, लेकिन जो हमारे non selective alpha adrenergic blockers होते हैं वो नहीं होते हैं। इसके पीछे आपको रीजन बताना है, तो आप यहाँ वीडियो को पुश कीजिए, बाकी इसको स्टडी कीजिए। बाकी इसका जो राइट आंसर है वो हमारे यहाँ पर क्या है, सी है। It does not concurrently enhance noradrenaline. ये हमारा नॉर एपिनेफ्रिन की रिलीज को नहीं बढ़ाता, इसलिए हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर ये वाला सी इसका आंसर हो जाएगा। अब समझते हैं 28 हमारा है propranolol does not block the following action of adrenaline. अब जो एड्रेनलिन के हमारे चार ऑप्शन यहाँ पे जो हमारे चार वो दिए हैं फंक्शन एक्शन, अब जो हमारा प्रोपेनॉल है ये इसका क्या होता है, एंटागोनिस्ट होता है, यानी कि जो इसके असर को ब्लॉक करता है। अब यहाँ चार दिए, अब क्या करेगा, एक ऐसा इनमें से काम है जिसको ये ब्लॉक नहीं कर पाता है, तो वो आप लोगों को यहाँ पर बताना है। तो अगर आप क्वेश्चन समझ गए ना आपके लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। तो अब आप सोचिए, बाकी इसका जो राइट आंसर हमारा होगा वो हमारा होगा माइड्राइसिस। और जो हमारी माइड्राइसिस होती है इसकी कंडीशन क्या होती है कि जो हमारी प्यूपिल होती है, जैसे हमारी आंख है तो आंख में ये हमारी जो बगल वाली प्यूपिल है इसको थोड़ा क्या कर देता है, ये डायलेट करता है, थोड़ा क्या कर देता है, वाइड कर देता है, ठीक है। ये इसका राइट आंसर है डी। अब हम यहाँ पर समझते हैं हमारा क्या है, 29 है, select the ultra short acting cardio selective beta adrenergic blocker. अब इनमें से एक हमारा cardio selective beta adrenergic blocker कौन सा है इसमें से, वो हमारा क्या है, अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग होगा, यानी कि कम टाइम के लिए रहता है। तो यहाँ पर कंफ्यूजन और भी था कि टीमोलॉल भी होता है हमारा और ये भी होता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा स्मोलॉल वाला होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा।
थर्टी हम समझते हैं आइडेंटिफाई द फॉलोइंग स्ट्रक्चर. अब यहाँ आप वीडियो को पोस्ट कीजिए, स्ट्रक्चर को थोड़ा सा देखिए, घूरिए और बताइए ये वाला स्ट्रक्चर हमारा किसका है, ठीक है। अब आप यहाँ पर गेस कर चुके होंगे तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या है, बी है। ये हमारा स्ट्रक्चर क्या होता है, फेंटोल अमीन का होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा बी। अब हम देखते हैं थर्टी वन हमारा है in the patient of myocardial infarction, जिनको मायोकार्डियल इन्फेक्शन बीमारी होती है उनमें जो बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर्स होते हैं आर यूज, वो किस लिए यहाँ पर यूज़ किए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर आप लोग यहाँ स्टडी कीजिए, चारों को बताइए। बाकी इसका राइट आंसर हमारा क्या है, ऑल ऑफ द अबव। ये हमारे ये चारों की तीनों की तीनों ही कंडीशनों में हमारा ये क्या रहता है, हेल्पफुल रहता है, इसका तीनों के तीनों ही काम रहता है। आप इसको अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा। अब हम थर्टी टू अपने देखते हैं, the bladder and prostatic muscles are relaxed by. अब ये दो चीज़ हमारी यूरिनरी ब्लैडर होता है, ब्लैडर और ये प्रोस्टेटिक है, तो ये दोनों चीज़ हमारी जो है ना ये किसके द्वारा हमारी क्या होंगी, रिलैक्स होती हैं। तो यहाँ आपके सामने चार ऑप्शन दिया, आप लोग यहाँ पे सोचिए। बाकी जो इसका राइट आंसर है वो हमारा क्या होगा, बी, एड्रीनर्जिक अल्फा वन एंटागोनिस्ट। अब हम देखते हैं थर्टी थ्री हमारा है the drug which produce vasoconstriction with adrenergic blocker. अब यहाँ पर एक जो हमारा ड्रग है इन चारों में से वो क्या है, वो वेजो कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी देगा एड्रीनर्जिक ब्लॉकर के साथ, यानी कि जैसे हमारे रिसेप्टर होते हैं तो यहाँ वो ब्लॉकर की तरह काम करेगा और ये क्या करेगा, वेजो कंस्ट्रक्शन की प्रॉपर्टी देगा। तो थर्टी थ्री क्वेश्चन यहाँ पे आप देखिए इसका आंसर क्या हो सकता है। बाकी जिसका राइट आंसर वो हमारा क्या होगा, एरगोटा अमीन, ठीक है, इसका राइट आंसर है एरगोटा अमीन। अब हम थर्टी फोर देखते हैं, vasoconstrictor should not be used in. अब यहाँ पर चार ऑप्शन दिए तो वेजो कंस्ट्रिक्टर काम होता है वो क्या करेगा, कंस्ट्रिक्ट करेगा हमारी जो वेजल्स जो ब्लड वेसल्स होते हैं उनको। अब इन चारों में से कोई एक ऐसा काम है वो ये नहीं करता है, तो वो आपको यहाँ पे बताना है। तो उसका जो हेल्पफुल है ये इसमें भी हेल्पफुल है और ये हमारा इसमें भी हेल्पफुल है और इसमें भी, लेकिन ये हमारा सेकेंडरी शॉक है इसका नहीं है, तो ये वाला ये हमारे तीनों गलत हो जाएंगे और ये हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा सेकेंडरी शॉक, ठीक है। अब हम समझते हैं यहाँ पर थर्टी फाइव है amphetamine potentiate the following classes of drug. अब जो हमारा एम्फीटामिन है वो यहाँ पर कौन सी क्लास के ड्रग मतलब क्लासीफाई होता है यहाँ पर। तो हमारा थर्टी फाइव है क्वेश्चन, इसका जो हमारा आंसर होगा आप लोग सोचिए। बाकी जो राइट आंसर इसका क्या है, ये हमारा एनाल्जेसिक्स होते हैं। अब हम जब बात करते हैं थर्टी सिक्स, अब यहाँ पर आप वीडियो को पोस्ट कीजिए और इस डायग्राम को आप सोचिए क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है। बाकी जो राइट आंसर है इसका वो हमारा क्या होगा यहाँ पर, ये हमारा क्या है, नॉर एड्रेनालिन है, नॉर एपिनेफ्रिन है, ठीक है। अब हम यहाँ समझते हैं थर्टी सेवन, अब आप इसको भी आइडेंटिफाई कीजिए, वीडियो को पोस्ट कीजिए और सोचिए इसका क्या आंसर हो सकता है। बाकी इसका राइट आंसर क्या है, ये हमारा क्या है, टर्ब्यूटालिन है। अब हम समझते हैं यहाँ थर्टी एट है, आप इसको भी पहचाने क्या हो सकते हैं, ये सारे के सारे हमारे ड्रग है क्योंकि हमारे में बहुत सारे ड्रग्स थे। तो इसका जो हमारा राइट आंसर क्या होगा, फिनाइल एप्रिन। ये हमारा क्या है, फिनाइल एप्रिन है, जिसके द्वारा हमारा बनना शुरू हो जाता है वहाँ पर हमारे बायोसिंथेसिस की, कैटाकोलामीन्स की। अब हम देखते हैं इसको भी आप आइडेंटिफाई कीजिए, identify the name of structure. तो एक साथ सारे मैंने दे दिए जिससे आपको यहाँ पर पहचानने में थोड़ा फ्लो। तो वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए ये वाला हमारा डायग्राम किसका हो सकता है। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या है, टोलाजोलिन।
अब हम समझते हैं फोर्टीन हमारा है, ये वाला डायग्राम हमारा किस चीज़ का हो सकता है, आप लोग यहाँ सोचिए। बाकी जो इसका राइट आंसर है वो हमारा क्या है, नेफाजोलिन, ठीक है। तो डायग्राम इसीलिए बोल रहे थे आपको याद रखने हैं। अब यहाँ बात ही आती है कि यहाँ पर आपके सामने दो ड्रग दिए हैं, आपको ये पहचानना है कि इसमें से डायरेक्ट एक्टिंग सिम्पैथोमाइमेटिक एजेंट्स क्या है। तो अगर इसका डायग्राम ना दें तब भी आप नाम से ही पहचान जाएंगे कि इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा, ए होगा। एड्रीनलिन है जो हमारा क्या है, डायरेक्ट एक्टिंग सिम्पैथोमाइमेटिक एजेंट्स होता है, ठीक है। 42 हम देखते हैं which is indirect acting sympathomimetic drug. अब इनमें से कौन सा है जो इनडायरेक्ट, तो डोपामिन तो हमारा डायरेक्ट में आता था क्योंकि ये हमारा वहाँ बन रहा था एड्रेनलिन नॉर एड्रेनलिन, तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, प्रोपाइल हेक्साड्रीन। तो ये वाला जो ड्रग है ये हमारा क्या है, नॉर एड्रेनलिन वाला है, सॉरी ये हमारा क्या है, सॉरी ये वाला जो है ये हमारा क्या होगा, indirect acting sympathomimetic agents drugs. अब हमारा आता है 43 equilibrium type A alpha adrenergic blocking agent further divided into. तो हमारे जो अल्फा एड्रीनर्जिक ब्लॉकिंग एजेंट्स हैं ये हमारे किस किस में डिवाइड होते हैं, तो बात करें तो ये दो तरह से डिवाइड हो सकते हैं, सिलेक्टिव और नॉन सिलेक्टिव ऐसे होते हैं। तो हमारे यहाँ नॉन सिलेक्टिव वाला एक पार्ट है उसका, एक हमारा आता है alpha one selective, alpha two selective, ये ऐसे भी हमारे डिवाइड होते हैं। तो यहाँ पर हम बात करें यहाँ पर तो ये दोनों के दोनों हमारे लिए आंसर सही होंगे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बोथ, यानी कि ये हमारा क्या हो जाएंगे, सी हो जाएंगे बोथ। या यहाँ पर हम डायरेक्टली कर सकते हैं नॉन सिलेक्टिव और ये हमारा हो सकता है सिलेक्टिव, तब भी हमारा क्या हो जाएगा, ये आंसर बोथ हो जाएगा। अब हमारा 44 आता है, अल्फ 44 आता है हमारा alpha adrenergic blocking agent are also known as. तो ये हमारे जो अल्फा एड्रीनर्जिक ब्लॉकिंग एजेंट्स होते हैं इनको हम क्या जानते हैं, तो ये हमारे एंटागोनिस्ट भी कहलाते हैं और सिम्पैथोलाइटिक्स भी कहलाते हैं। सिम्पैथोमाइमेटिक्स मतलब सेम कॉपी और सिम्पैथोलाइटिक्स मतलब आता है क्या होता है, डिफरेंट कॉपी, यानी कि एंटागोनिस्ट। तो इनका दोनों ही आंसर सही हो जाएगा, तो हमारे यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, बोथ ऑफ द अबव. अब हम देखते हैं 45 यहाँ पे क्या है, which is not an example of alpha adrenergic blocking agent. तो यहाँ पर कौन सा ऐसा ड्रग है जो हमारा अल्फा एड्रीनर्जिक ब्लॉकिंग एजेंट्स नहीं है, तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, आपको इसमें से पहचानना है। बाकी जो इसका हमारा राइट आंसर है वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, नियोस्टिग्माइन, ये वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब हम यहाँ समझते हैं विच स्टेटमेंट इज फॉल्स, इन चारों में से कौन सा हमारा स्टेटमेंट है जो यहाँ पर क्या है, गलत है। तो आप यहाँ वीडियो को पोस्ट कीजिए और अच्छे से रीड कीजिए क्या होगा। बाकी जो इसका राइट आंसर है वो आपने सोच लिया होगा, इसका राइट आंसर हमारा क्या है, सी है। आप लोग इसके जो है स्टडी कर लेना, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर 47 है, which of the following is mixed mixed antagonist. तो इसमें से कौन सा है जो हमारा एंटागोनिस्ट है लेकिन मिक्स है, यानी कि दोनों तरह के ऑप्शन यहाँ पे शो करेगा। तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, ये भी हमारा ऐसा है और ये भी हमारा ऐसा है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बोथ ऑफ द अबव. अब यहाँ पर आपको ये फिर से पहचाना है, आइडेंटिफाई करना है। तो ये स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो आप वीडियो को अच्छे से पुश कीजिए और सोचिए क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है। बाकी जो इसका राइट आंसर होगा वो हमारा क्या होगा, ये हमारा क्या है, बीटाजोलॉल है, ठीक है। अब हमारा बारी आती है यहाँ पर, तो आप इसको भी अच्छे से पहचानिए, जूम कीजिए, वीडियो को पुश कीजिए, कैसे भी आप इसको देखिए अच्छे से। बाकी इसका राइट आंसर है वो हमारा क्या है, मेटाप्रोलोल है, ठीक है। अब हमारा 50 आता है, लास्ट क्वेश्चन है कि identify the name of structure. अब आपको इसका नाम का स्ट्रक्चर पहचानना है, तो इसको भी आप पुश कीजिए और अच्छे से रीड कीजिए। ऐसा नहीं है कि यहाँ स्ट्रक्चर को पहचानने के लिए कई बार क्या होता है कि आपको क्या दे देंगे, नाम दे देंगे और फिर आपको कहना है कि आप स्ट्रक्चर बनाओ, तो हमारा नॉर्मल भी हो सकता है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, बिसोप्रोलोल। तो ये हमारे टोटल 50 क्वेश्चन थे। अब आप लोगों के लिए एक होमवर्क वाला क्वेश्चन है जिसको आपका आंसर जो है कमेंट में बताना है। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह है कि beta adrenergic blocker that has additional alpha one blocking vasodilator, यानी कि एक हमारा बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर्स है लेकिन उसकी प्रॉपर्टीज क्या है कि वो हमारा अल्फा वन ब्लॉकिंग भी करता है, वेजोडाइलेटर भी है और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज भी है उसके बाद। तो ये चार ऑप्शन है, इन चारों में से कौन सा राइट आंसर है आपको जो नाम ही कमेंट में लिख के बताना है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये सारा कुछ समझ आ गया होगा। अब अगर कोई भी क्वेश्चन आपको डाउटफुल है, नहीं समझ आता, तो आप कमेंट करके हमें उसको पूछ सकते हैं, हम उसका सॉल्यूशन आपको मतलब उसका जो एक्सप्लेनेशन होगा हम आपको कमेंट में बता देंगे। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अब बहुत ज़्यादा मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम आगे के सभी टॉपिक को समझेंगे। तो तब तक के लिए फ्रेंड्स टेक केयर, ध्यान रखिए अपना, और वेबसाइट से सभी कुछ आप डाउनलोड कर लीजिएगा। Bye bye.